तारकेश्वर महादेव की आराम बागवासी के अमार आंत्रिक सुबेच्चा बोरोरा प्रणाम एवाम छोटोरा अमार भालो भाशा ने बेन सबसे पहने तो मैं मात्रुश शक्ति को सामर्थ देने वाली इस भूमी को प्रणाम करता हूँ जहां बगल में ही खाना कूल में महान समाचुधारत राजा राम मुहन राईजी ने जन्मलिया और नारी शक्ति के जीवन को नया सामर्थ दिया था मैं खाना कूल की धर्ति को प्रणाम करता हूँ राजा राम मौंदराय की प्रेणा से भारत की नारी शक्ति के कल्यान के लिए जीजान से जुटा हुआ भायों भानों आप सभी इतनी बड़ी संख्या में हमें आशिरवात देने आये हैं हम आपके बहुत बहुत आभारी हैं यहां को जुझ नवजवान बहुत सुंदर सुंदर चित्र बना करके लाए थे वहाँ एक बेटी कितनी देर से बगवान जगनाजी का चित्र लेकर आई थी आप सबका क्योंकि यह धर्ती तो रग रग में कला आर्ट यह यहां की विज़ेस्ता है मैं आप सबका बहुत आभारी हूँ लेकिन मैं अनुभाव कर रहा हूँ कि भावी पीडी और वर्तमान युवा पीडी आपका ये प्यार इन सब के प्यार का एक प्रतीग है और इसलिए मैं रिजय से आप सबका धन्यवाद करता हूँ साथियों अपसे कुछ देर पहले मुझे यहां साथ हजार करोड रुपिय से जादा के प्रोजेक्ट का उद्गाटन और सिलान्यास करने का सवभाग्य मिला हूँ इन में रेल, पॉर्ट, पेट्रोलियम और जल सक्ति से जुड़ी परियोजनाय शामिल है मैं बंगाल के आप सभी लोगों को इन परियोजनाओं के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूँ साथियों पस्चिम बंगाल आजादी के अंदोलन की प्रेना स्थली रही गुलामी के विरुद्ध प्रखर नेत्रत्व देने वाली यहां के हर संतान का सपना था कि भारत विकास की नई उचाई प्राप्त करें आज मैं जब बंगाल आया हूँ तो कह सकता हूँ कि आज का भारत उनका यह सपना पूरा कर रहा है बीते दस साल में भारत ग्यारवे नंबर की इकना में से उपर उठकर पांचवे नंबर की आर्थिक ताकत बना है जी ट्विंटी में कैसे भारत की जैजे कार हुई यह हम सब ने देखा है आज भारत स्पेस सेक्टरी में अग्रणी बन रहा है जो काम दुनिया का कोई देश नहीं कर पाया वो हमारे चंद्रयान ने किया है आज स्पोर्ट्स के छेत्र में भी भारत नए रिकॉर्ड बना रहा है अब आज स्वतंत्र भारत में देश की समरुद्धी और हमारा समरुद्ध सांस्कृतिक धरवर फिर से पूरे गवरों से नए उचाई प्राप्त कर रहा है और यह हम सभी का सवभाग्य है कि पांच सदियों के इंतजार के बाद पांच सो साल के बाद प्रभूर्शी राम अपने भग्य मंदिर में विराजे है पस्ति बंगाल में जीस तरह राम लला का स्वागत हुआ स्री राम के प्रती बंगाल के लोगों की जो आस्ता है उससे पुरा देश प्रभावित है प्रेरित है साथ्यों देश की इन उप्रभ्दग्यों के बीच बंगाल की स्थिती भी आज पुरा देश देख रहा है मा, माटी, मानुष ये इसके ढोल पिटने वाली P.M.C. ने संदेश खाली की बेहनों के साथ जो किया है वो देखकर पुरा देश दुखी है आक्रोशीत है और मैं कह सकता हूँ कि राजा राम महनराय की आत्मा आज जहां भी होगी इन लोगों के इन कारणामों के लेकर के अत्यंत दुखी होगी होगी क्योंकि इनों ने संदेश खाली में जो किया राजा राम होगों राय उनकी आत्मा आज रोती होगी टी-म-सी के नेता ने संदेश खाली में बहनों बेट्यों के साथ दूस साहस की सारी हदे पार कर दी जब संदेश खाली की बहनों ने अपनी आवाज बुलंद की मम्ता दीजी से मदद मांगी उन्हें बदले में क्या मिला मुख्यमंत्री दीजी ने बंगाल सरकार ने टी-म-सी के नेता को बचाने के लिए जो भी कर सकते थे पूरी शक्ति लगा दी बी-जे-पी के दबाव में इन सारे नेताओं ने रात दिल लडाई लड़ी माता और बैनों के सम्मार के लिए लडाई लई लाठिया खाई मुसिबते जेली बी-जे-पी के दबाव में आखिर कर कल बंगाल पुलिस ने आपकी ताकत के सामने जुक करके उस आरोपी को गिरबतार करना पड़ा टी-एमसी के राजबें टी-एमसी का यह अपरादी नेता करीब करीब दो महिने तक फरार रहा कोई तो होगा ना जो उनको बचाता होगा क्या ऐसी टी-एमसी को माप करेंगे क्या माता और बेनों के साथ जो हुआ है उसका बदला लेंगे के नहीं लेंगे लेंगे के नहीं लेंगे हर चोड का जवाब वोट से देना है आज बंगाल के जनता यहां के मुख्यमंत्री दीदी से पूछ रही है क्या कुछ लोगों का वोट आपके लिए संदेश-खाली की पिडित महिलाओं से भी जाता एहम हो गया है हरे शर्म आनी चाहिए बंगाल के मेरे भाव्यों भहनों मुझे सबसे ज़्यादा हरानी इंडी गड़बंदन के बाकी नेताओं को देखकर होती है इंडी गड़बंदन के बड़े-बड़े नेताओं संदेश-खाली पर आख, कान, मुझे गादी जीजी को जो तीन बंदर देने हैं उन तीन बंदरों की तरह आख, कान, नाख, मुझे सब ये बंद करके बैटे हैं पटना, बैंगलोरू, मुंबई न जाने कहां कहां ये साथ मिलकर बैठके करते हैं लेकिन क्या, लेप्ट और कॉंग्रेस ने, यहां की सरकार से, यहां के मुक्वंत्री से, जवाब मांगने की हिम्मत की क्या इन लोगों से, संदेश ठालिक इन बेहनों की तरफ, एक नजर देखा भी नहीं गया और आपने देखा है, कॉंग्रेस के राष्ट्री अध्यक्ष ने क्या कहां? आप सुनकर के चौक जाएंगे, मेरी माताओ बेहनों, जो बंगाली में मेरा टार्स्टेशन कर सकते हैं, वो इन माताओ बेहनों को जुरू बताएं, कॉंग्रेस के राष्ट्री अध्यक्ष ने का का, कॉंग्रेस के राष्ट्री अध्यक्ष कहते हैं, अरे छोड़ो, बंगाल में तो ये सब कुछ चलता रहता है क्या ये बंगाल का पान्हेक नहीं है बंगाल की महान परंप्रा का पान्हेक नहीं है बंगाल की महान संस्कृति का पान्हेक नहीं है बंगाल के वीर पूरुषों का पान्हेक नहीं है बंगाल के संस्कार्प्रिय नागरिकों का प कॉंग्रेस की और इंडी गठबंधन की है साथियों इंडी गठबंधन के लिए ब्रस्टाचारियों, परिवारवादियों और तुष्टी करणवालियों का साथ देना ही ये की काम बचा है ये ही सबस्य बड़ा काम है टी एमसी ने बंगाल में अपराद और प्रस्टाचार का एक नया मोडल प्यदा कर दिया है राज्य सरकार प्रस्टाचार को बढ़ावा देती है अपराद को बढ़ावा देती है इतना ही नहीं अपरादियों को समुरक्षा के बदले टी एमसी नेताओं को भर भर के पैसे मिलते है टी एमसी ने हाँ प्राइमरी टीचर्स की भरती में गोटाला किया किया ने किया गोटाला किया ने किया टी एमसी में हाँ मुनिसिपालिटी भरतियों में गोटाला किया ने किया गोटाला किया ने किया PMC ने हां सरकारी सामान की खरिद में गोटाला किया गने किया PMC ने हां गरीब को राशन देने में गोटाला किया गने किया गरीब और मद्नमवर की जमीन पर कब्जा करना हो चीटफंड योजनों में गोटाला करना हो बॉर्डर पर जानवरों की स्मगलिंग करनी हो टीमसी ने गोटाले और प्रष्टाचार के लिए कोई खेत्र छोड़ा नहीं है और इसलिए देखो टीमसी के मंत्रियों के गर से नोटों के धेर निकल रहे हैं नोटों के धेर आपने इतन नोटों के धेर देखे नहीं देखे देखे नहीं देखे प्या कभी पहले नोटों के इतने बड़े धेर देखे थे कभी सिनेबा में भी देखे थे क्या क्या कर दिया है इन लोगों ने और उपर से यहां की सरकार केंद्रिय जांच एजंचियों को भी जांच करने से रोकने के लिए हर हजकंडा अपना रही है यहां के मुख्यमंत्री प्रष्टाचारियों को बचाने के लिए धरने पर बैठ जाती है TMC चाहती है कि केंद्र की योजनाव भी उनको खुली लूट करने का मोका मिले अब मोदी इनकी मनमानी चलने नहीं दे रहा इसलिए मोदी को TMC अपना दुस्वन नमबर वन मानती है अब आप मुझे बता दीजिए मैं जड़ा आपको पूछता हूँ क्या यह TMC की लूट में चलने दू क्या यह TMC जो करतियों में करने दू क्या यह पैसा आपका हैक नहीं है यह बंगाल के लोगों का पैसा एक नहीं है आपकी महनत का पैसा एक नहीं है क्या हो औरों को लूटने दू क्या अगर मैं लड़ाई लड़ता हूँ तो सही करता हूँ नहीं करता हूँ यह लूटे रहों के पीछे में कदम उठाता हूं? अच्छा कर रहा हूं? नहीं कर रहा हूं? मैं आज बंगाल को बादा कर रहा हूं. मेरी गारंटी है, यह लूटने वालों को लोटाना पड़ेगा. यह मोधी छोड़ने वाला नहीं है. और मोधी ने इनकी गालियों से डरता है, इनके हमले से डरने वाला, रुकने वाला मोधी नहीं है मैंने पस्चिम मंगाल की बैनों, पस्चिम मंगाल के गरीब, पस्चिम मंगाल के युवाओं को गारंटी दी है और मोदी की गारंटी की है, जिसने गरीब को लूटा है, उसको लोटाना ही पड़ेगा। साथियों, TMC की सरकार के रवे के कारां, पस्चिम मंगाल का विकास प्रभावित हो रहा है, TMC सरकार की सजा, यहां का गरीब और मिडल क्लास भूगत रहा है, मैं आपको इसके कुछ प्रमार देता हूँ, जारिया और रानी गंज, कोल फिल्ड का प्रोजेक्ट हमने लगबग छे साल पहले सुरू किया था, लेकिन यहां की सरकार इसको आगे बढ़ने नहीं दे रहे हैं, अठारा हजार करोड रुपिये का, यहां कड़ा याद रखिए, अठारा हजार करोड रुपिये, जगदिश्पूर हल्दिया और भोकारो धामरा पाइप्लाइन प्रोजेक्ट भी चार साल से पेंडिंग पड़ा है, राज्य सरकार का सहयोग न मिलने के कारण, तारकेश्पर से विष्टूपूर, रेल लाइन का काम भी रुपा पड़ा है, हजारो करोड रुपिये के ऐसे अनेक प्रोजेक्ट, जिनके लिए केंदर सरकार ने पैसा सेंक्शन कर दिया, लेकिन काम नहीं हो पा रहा है, यहां तक कि टी एम सी सरकार गरीबों के घर तक नहीं बनने दे रही है, पूरे देश में मोदी ने चार करोड से अधिक गरीब परिवारों को पक्के घर दिये हैं, पक्के घर मिल चुके, वो पक्के घर में दिवाली होली मना रहे हैं, दुरगा पुजा कर रहे हैं, पच्चिम मंगार के गरीब परिवारों के लिए भी केंद्र की भाजपा सरकार ने 45 लाक 45 लाक गर हमने स्विक्रुत किये हैं, इसके लिए 42 थावजन करोड रुपिये, 42 हजार करोड रुपिये रिलीज किये गए हैं, लेकिन बंगाल में राज्य सरकार गरीबों के घर बनाने के लिए तेजी से काम नहीं कर रही, अडंगे डाल रही हैं, रुकावटे पैदा कर रही हैं, आप मुझे पताईए, पैसे हैं तो गरीबों के घर बनने चाहिए कि नहीं बनने चाहिए, जल्दी से जल्दी बनने चाहिए कि नहीं बनने चाहिए अच्छे से अच्छे बनने चाहिए कि नहीं बनने चाहिए क्या ये टीम से वाले बना सकते हैं क्या बना सकते हैं क्या अगर बनाएगा तो बीजेपी बनाएगी अगर करेगा तो बहुत ही करेगा मेरी माता ये बेहने इतनी बड़ी तादाद में आई है आपको मैं बताना चाहता हूँ आप जानते हैं केंद्र सरकार हर गर नल से जल पहुंचाने का अभियान चला रही है हर गर में पाइप से पानी पहुंचे लिए काम हो रहा है चार साल के बीतर ही पूरे देश में ग्यारा करोड से जादा नए परिवारों को पाइप लाइन से नल से जल की सुविदा मिली है लेकिन हर गर जल देने के लिए पस्टिम मंगाल सरकार कच्छुए की रप्तार से काम कर रही है बताईए ऐसे लोगों को माप किया जा सकता है क्या माता ये बेने जो आपके घर पानी नहीं पहुंचने देते हैं उनका दाना पानी बंद करना चाहिए नहीं करना चाहिए करोगे क्या आपके हसिरवाद रहेंगे साथ्यों उसे माताओ बेनों बेट्यों की परेशानियों से कोई लेना देना नहीं है केंद्र सरकार पैसा दे रही है लेकिन यहां की सरकार उसका उप्योग भी नहीं कर रही है साथ्यों हर उस योजना से जिससे गरीब का भला होता हो टीमसी सरकार उसके सामने दिवार बनकर खड़ी हो गई है मोदी ने हर गरीब परिवार को पांच लाख उर्प्यों तक के मुप्त इलाज की गारेंटी दी है आईश्मान कार से देश भर में करोडों गरीब परिवारों का मुप्त में इलाज हुआ है इससे इन परिवारों को लगबग एक लाख करोड रुपी की बचत हुई है लेकिन गरीब, SC, ST, इनकी विरोधी, TMC, यहां के सवा करोड परिवारों को इसका लाख नहीं दे ले देती कि आप मुझे बताइए गरीब को मुप्त इलाज मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए अगर बिमारी में सरकार उसके पैसे दे तो उसको सहरवार का लाख मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए अब देखिए यह गरीब विरोधी, TMC वो भी नहीं करने देती देश के करोडों लोगों को मोधी बिमारी में पैसा दे रहा है बंगाल में नहीं दे पा रहा है क्योंकि T.M.C. मना कर रही है T.M.C. सरकार P.M. किसान सिन्मा निदी का लाब दिलाने में भी लंबे अर्षे तक अड़गे लाल लगा रही है 12 सरकार के प्रयासों से हाँ बंगाल के छोटे किसान के बैंक खातों में सीधे 11,000 करोड रुपिय ट्रांसपर हुए है लेकिन T.M.C. सरकार की पूरी कोशिश है कि इस योजना का पैसा भी हड़प लें साथियों T.M.C. सरकार गरीब किसान नवजवान और महिला के ससक्ते करण में बहुत बड़ी रुकावट है ये चार बर जब तक ससक्त नहीं होंगे तब तक पस्चिम मंगाल विक्षित नहीं हो सकता इसलिए आज केंद्र सरकार गरीब किसान नवजवान और महिला ससक्ति करण पर सबसे ज़्यादा जोर दे रही है ये भाजपा की ही सरकार है जिसने नारी शक्ति बंद्यन अधिनियम करके लोग सभा और विदान सभा में महिलाओं को आरक्षन दिया ये भाजपा की ही सरकार है जिसने नमो ड्रोन दीदी अभ्यान चुरू किया है इस अभ्यान के तहर हम गाउं की बेहनों बेटियों को आधुनिक ड्रोन उड़ाने की ट्रेनिंग दे रहे हैं बाजपा की सरकार गाउं गाउं में महिला स्वयम सहायता समुओं को लाखो करोड की मदद दे रही है जिससे उनके आमदनी और बड़े हमने देश में तीन करोड लखपती दीदी तीन करोड लखपती दीदी बनाने का भी संकल्प लिया है साथियों पस्चिम मंगाल विक्सित होगा तबी बारत भी विक्सित होगा इसके लिए जरूरी है कि आने वाले लोग सबाचुनाव में पस्चिम मंगाल की सभी सिटों पर कमल खिले खिलेगा खिलेगा टी एमसी को गमंड है कि उसके पास एक निश्चित बोट बैंक है इस बार टी एमसी का ये गमंड भी तूटेगा इस बार मुस्लिम बेहन बेटियां भी टी एमसी के गुंडा राज को उखाड फैकरने के लिए आगे आएगे इस लोग सबाचुनाव के नतीजे पस्चिम मंगाल से टी एमसी सरकार काई का उसकी विदाई का उसके पराजय का काउंट डाउन शुरू करेंगे आज सब्दुर आंकी आवाज आ रही है मैं अभी देख रहा था सुपेंदर जीरो और हमारे अध्यक जी बता रहे थे एई बार एई बार एई बार एई बार एई बार एई बार मैं आपका फिर आभार व्यक्त करूंगा कि आप हमें इतनी बड़ी संख्या में आशिरवाद देने आए हैं आप अपने अपने गाउं जाएंगे तो आँ सब को कहना कि मोदी जी ने प्रणाम कहा है कहेंगे दोरों हाथ लुपर कर मेरे साथ बोलिये भारत माता की भरत माता की वंदे बाद बाद धनिवार झाल